हेलो दोस्तों वेलकम बेक टू माई चैनल आज हम आपके लेके आए हैं कैनन M50 Mark II के साथ आने वाले किट लेंस जो की 1545 किट लेंस होता है वर्सिज 1018 mm का अल्टरा वैड अंगल लेंस आज हम अपने इस वीडियो के माध्यम से आपको बताएंगे कि दोनों लेंसिस में क्या आपको 1018 mm का अल्टरा वैड अंगल लेंस लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए आप इस समय देख रहे हैं हमने अपने कैमरे में कैनन M50 Mark II के साथ आने वाले फ्री लेंस को लगा हुआ है जिसको 1545 लेंस कहते हैं और आप देख सकते हम कितनी दूर अपेर हो रहे हैं दोस इस तरह दोस्तों यह अल्टरा वैड एंगल हमारे लिए अगर हमारा रूम बहुत जाला चोटा है और यूट्यूब के लिए वीडियो बनाते हैं तो वर्दान साबित हो सकता है अब आप देख सकते हैं मैंने कैनन M50 Mark II को हाथ में ले लिया है और मैं सेलफी वीडियो रिक बना देता है अगर आप दोस्तों इस्ट्रीट वीडियो ग्राफिक करते हैं तो दोस्तों यह लेंस आपके लिए बहुत जादा बहतरी निसाबित होने वाला है आप देख सकते हैं कितना ज्यादा एरिया यह कवर कर रहा है दोस्तों अब हमने कैनन M50 Mark II के साथ आने वाले 15 1445 किट लेंस को अपने कैनन M50 Mark II में लगा दिया है और आप देख सकते हैं सेम डिस्टेंस पे अगर हम सेलफी वीडियो रिकोड कर रहे हैं तो हम कितने दूर अपेर हो रहे हैं और साथ में हमारे आसपास का एरिया कितना कवर हो रहा है इस परकार आप अंदाज लगा सकते हैं कि कैनन M50 Mark II के साथ आने वाला किट लेंस और 1080 mm के लेंस में क्या डिफरेंस है और किस परकार वो अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस जो है वो अपना परफॉर्मेंस देता है इस वीडियो के बाद आप अपने आपी डिफरेंस कर सकते हैं अगर मेरा ये वीडियो आपको थोड़ा भी यूस्फुल लगाओ तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा वीडियो को लाइक कर दीजिएगा अगर आप कैनन के अन्य लेंस का वीडियो देखना चाते हैं या एसे सिरीस के वीडियो देखना चाते हैं तो नीचे दिए गए लिंक्स पर क क्लिक करके आप अन्य वीडियो भी देख सकते हैं इसी के साथ मैं अपने इस वीडियो को विराम देता हूं कि दोस्तों बाबाए टेक कैरा में आज डे जहिंद